जय हिंद everyone, I welcome you all to Awakening Classes. So JKSSB exams की हम तैयारी कर रहे हैं। JKSSB finance SI का मॉक टेस्ट जो वन था उसके 20 क्वेश्चन मैंने यहाँ पर इंक्लूड करें। इसकी हेल्प से हम जम्मू कश्मीर के पोर्शन को रिवाइज करने की कोशिश करेंगे। देखो, पहले आपने खुद इन क्वेश्चंस को ट्राई करना है, उनका आंसर, उसके बाद इन 20 क्वेश्चंस की एक्सप्लेनेशन को आपने सुनना है, ठीक है। एक तरह का ये आपका मॉक टेस्ट भी हो जाएगा और रिवीजन भी हो जाएगी कि आपने जो प्रिपरेशन करी है कि वो आप फाइनल एग्जाम में अप्लाई भी कर पा रहे हो या नहीं। सो बिना टाइम वेस्ट करे लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। और इवन जो फाइनेंस एसआई को छोड़ के बाकी एग्जाम्स की प्रिपरेशन करें JKSSB के, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जम्मू कश्मीर का पोर्शन हर एक सिलेबस में मेंशन है। The very first question is which of the following personality of Jammu and Kashmir is associated with sport shooting. तो कौन सी फेमस पर्सनैलिटी है जम्मू कश्मीर की जो किसके साथ एसोसिएटेड है? स्पोर्ट शूटिंग के साथ। शूटिंग के साथ इनमें से कौन सी फेमस पर्सनैलिटी एसोसिएटेड है? मिथुन मनहास, चैन सिंह, मेहरुद्दीन वाडू और सना इरशद मटू। ये पूरे जो चार के चार ऑप्शन है ये इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज हैं जम्मू कश्मीर की। इनमें से कौन सी शूटिंग के साथ एसोसिएटेड है? तो कौन एसोसिएटेड है? पहले खुद ट्राई करना, ऑप्शन बी चैन सिंह। तो चैन सिंह शूटिंग के साथ एसोसिएटेड है। देखो चैन सिंह कौन सी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं ये भी एग्जाम में पूछ लेता है। डोडा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, शूटिंग के साथ एसोसिएटेड और एक सोल्जर है, ठीक है। 2014 में जो एशियन गेम्स हुई थी ना, 2014 की एशियन गेम्स में इन्होंने पार्टिसिपेट करा था और ब्रॉन्ज मॉडल जो मेडल है इनको मिला था, ब्रॉन्ज मेडल इनको मिला था। उसके साथ साथ और भी बहुत से अवार्ड जीते, बट इनका इंपॉर्टेंट ये है कि 2014 की एशियन गेम्स में इनकी रिप्रेजेंटेशन थी और इनको ब्रॉन्ज मेडल मिला था। ऑप्शन ए देखें, अगर हम मिथुन मनहास जी के बारे में पढ़ें, मिथुन मनहास कौन है? ये क्रिकेटर हैं, क्रिकेटर हैं, क्रिकेट के साथ एसोसिएटेड हैं। कहाँ के हैं? जम्मू रीजन के हैं, ये आपने याद रखना है। आईपीएल में खेलते हैं, दिल्ली की टीम में खेलते रहे, और भी टीम्स में खेला है इन्होंने, और अभी ये एसोसिएटेड कोच हैं आईपीएल के, एसोसिएटेड कोच हैं आईपीएल की टीम में, ठीक है। ये चीज़ आपने याद रखना है। कौन है ये? Mithun Manhas, cricketer from Jammu region, Jammu से बिलोंग करते हैं, ये चीज़ आपने याद रखनी है। नेक्स्ट जो मेहरुद्दीन वडू है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, JKSSB पूछता है। ये क्या है? ये एक फुटबॉलर हैं। ये कहाँ के हैं? श्रीनगर से बिलोंग करते हैं, श्रीनगर से बिलोंग करते हैं, एक नेशनल फुटबॉलर है, मतलब नेशनल प्लेयर है फुटबॉल की टीम में। तो ये क्या है? फुटबॉलर हैं, ये चीज़ आपने याद रखनी है, ठीक है। I hope this is clear to you. Sana Irshad Mattu, an important name, important name इसलिए क्योंकि ये अलॉन्ग विद इनके साथ दो और बंदों को पुलित्जर प्राइज मिला था, ठीक है। मैंने आपको पढ़ाया हुआ है जम्मू कश्मीर वाले लेक्चर में। तो ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? श्रीनगर से। कहाँ से बिलोंग करते हैं? श्रीनगर से, ये आपने याद रखना। और इनको क्या मिला है? 2022 का Pulitzer prize for feature photography. किसके लिए? फीचर फोटोग्राफी के लिए। क्या है? फोटो जर्नलिस्ट है, ठीक है। तो ये चार इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी, देखो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी और जम्मू कश्मीर पे एक दो लेक्चर लाए हुए हैं। JKSSB वाली एक प्लेलिस्ट बनी हुई है जम्मू कश्मीर की, जम्मू कश्मीर वाली प्लेलिस्ट, वो जरूर देख के जाना। अब किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करें उसमें जितने भी एमसीक्यू का हम रिवीजन सेशन की फॉर्म में पढ़ा हुआ है वो जरूर देख के जाना, आपको एग्जाम में जरूर हेल्प मिलेगी। वो प्लेलिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये जो मैं सारा पढ़ाया हुआ है ना, ये जो क्वेश्चन आ रहे हैं ना, सभी क्वेश्चन वहीं से निकल जाते हैं, ठीक है।
I hope this question is clear to you. यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। Moving towards next question, which of the following Mughal ruler visited Kashmir 13 times? इनमें से कौन से मुगल रूलर हैं जिन्होंने कश्मीर को 13 बार विजिट करा था? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या जैन उल अबिदीन। पहली बात तो ये तो मुगल है ही नहीं, जैन उल अबिदीन, ये याद रखना। तो कौन से मुगल रूलर ने कश्मीर को 13 बार विजिट करा है? किसने विजिट करा? Option B Jahangir is the correct answer. Jahangir ने 13 बार जो है वो विजिट करा है कहाँ पर? कश्मीर में, ठीक है। इनके टाइम पे ही आपको पता है जहांगीर के टाइम में ही बना है क्या? निशात बाग। याद रखना किसके टाइम पे टेनवर पे बना ये पूछता है। निशात बाग भी इनके टाइम पे बना है, इवन शालीमार बाग भी इनके टाइम पे बना है, और अचाबल गार्डन, अचाबल गार्डन, शालीमार बाग, ये सब इनके टाइम पे बने, ये चीज़ आपने याद रखनी, ठीक है। किसके टाइम पे बने ये? जहांगीर के टाइम ने। जहांगीर ने 13 बार विजिट करा है कश्मीर को, ये चीज़ आपने याद रखनी, ठीक है। अगर हम शाहजहां पे मूव करें, शाहजहां की बात करें, शाहजहां ने चश्मे शाही, ठीक है, चश्मे शाही शाहजहां के टेनवर पे बना है। और चश्मे शाही को किसने बनाया था? गवर्नर अली मर्दन खान ने। देखो शाहजहां ने बनवाया था, बट बनाया किसने था? गवर्नर अली मर्दान खान ने, उसने गिफ्ट करा था शाहजहां को, ठीक है, बना के। तो चश्मे शाही जो है शाहजहां के टेनवर बना है। वहां पर ऑप्शन में जहांगीर पूछ देगा तो नहीं आएगा। शाहजहां के टाइम में चश्मे शाही बना है, गवर्नर अली मर्दन खान ने बनाया था फॉर शाहजहां, ये चीज़ आपने याद रखनी है, ठीक है। अकबर की अगर हम बात करें, अकबर के बारे में आपको सबको पता है, हरी पर्वत फोर्ट जो है वो कश्मीर में बना है, हरी पर्वत फोर्ट वो है अकबर के टाइम पे ही बना हरी पर्वत फोर्ट। उसके बाद और एक इनने श्रीनगर, हरी पर्वत फोर्ट कहाँ पर है पहले ये याद रखो, श्रीनगर में। हरी पर्वत फोर्ट श्रीनगर में है, किसने बनाया है? अकबर ने बनाया है, ठीक है। उसके साथ ही एक इन्होंने एक टाउन जो है इस्टेब्लिश करता है, एक नया टाउन बनाया था जिसका नाम था नगर नगर, ठीक है। उसका क्या नाम था? नगर नगर। ये याद रखना, पूछता है एग्जाम में, नगर नगर जो टाउन है वो किसने बनाया था? वो अकबर ने बनाया था। कहाँ पर बनाया था? कश्मीर में बनाया था, इसके पास ही बनाया था हरिपर्वत फोर्ट के पास, ठीक है। जैनुल आबिदीन की बात करें तो ये कोई मुगल से बिलोंग नहीं करते हैं, कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं एग्जाम में पूछा जाता है। जैनुल आबिदीन शाह मीरी डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं। कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं? शाह मीरी डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं। इनको कश्मीर का अकबर भी कहा जाता है। क्या बोला जाता है? अकबर ऑफ कश्मीर। इसको, इनको बुदशाह भी कहा जाता है, बादशाह या बुदशाह बोलो, ठीक है, बुदशाह भी बोला जाता है। इनके टाइम में ही रॉयल किचन बनी थी और पहला वुडन ब्रिज जिसका नाम है जैना कदल, जैना कदल, पहला वुडन ब्रिज जो है जिसका नाम था जैना कदल, वो भी इनके टाइम पे बना और रॉयल किचन भी इनके टाइम में बनी थी, ठीक है, इन्होंने ही बनवाया था रॉयल किचन को। तो दो चीज़ें आपने याद रखनी है जैनुल आबिदीन के बारे में, अकबर ऑफ कश्मीर, बुदशाह, इनके टाइम में रॉयल किचन बनी थी और पहला वुडन ब्रिज भी इनके टाइम पे बना था जिसका नाम था जैन ए कदल, ठीक है। I hope this question is clear to you. यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। पहले आप खुद क्वेश्चंस को ट्राई करना, देखो ऐसे सिर्फ एक्सप्लेनेशन सुनोगे तो वो तो आपको हेल्प करेगा, बट अगर आप खुद ट्राई करोगे ना, एक बार आपके दिमाग में चीज़ें आपको सॉल्व करनी आ जाएंगी। थोड़ा एलिमिनेट करना सीखा करो, थोड़ा इस तरह से तैयार करा करो कि अगर सपोज करो आपको कोई क्वेश्चन नहीं भी आता तब भी आप कुछ ना कुछ उसमें दिमाग लगा के कुछ ना कुछ कर रहे हो एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे मूव करते हैं। Which of the following section of J and K Panchayati Raj Act 1989 की deals with the power and function of BDC.
ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल के पावर एंड फंक्शन के साथ इनमें से कौन सी सेक्शन जो है जेके पंचायती राज की डील करती है हमें बताना है। सेक्शन 24, 14, 27 और 31। आपको पता है सेक्शन रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, चाहे वो जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट हो, पंचायती राज है, इनकी सेक्शंस आपको अच्छे से देख के जाना है। उसको ऐसे तैयार करा करो, पार्ट में देखा करो कौन से पार्ट में कितनी सेक्शन आती हैं और पार्ट के नेम के एसोसिएटेड सेक्शन उसमें आएगी, इस तरह से तैयार करा करो, फिर याद ऐसे तो डायरेक्टली सभी सेक्शन याद करना हमारे लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। तो कौन सी सेक्शन जो है power and function of BDC के साथ डील करती है, तो सेक्शन 31 डील करती है, ये चीज़ आपने याद रखना। कौन सेक्शन डील करती है? सेक्शन 31। बाकी कौन सी है? 27 is very important, exam में पूछता है। 27 बीडीसी की कॉन्स्टिट्यूशन के साथ डील करते हैं कि बीडीसी कैसे बनेगा, ठीक है। तो बीडीसी ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल की बात हो रही है, उसकी कॉन्स्टिट्यूशन कैसे होगी, वो उसके साथ सेक्शन 27 डील करता है। 31 सेक्शन किसके साथ डील करता है? पावर और function of block development council के साथ डील करता है, ठीक है। सेक्शन 24 किसके साथ डील करता है? मीटिंग ऑफ हल्का पंचायत। तो हल्का पंचायत की मीटिंग के साथ डील करता है। किसकी मीटिंग के साथ? हल्का पंचायत की मीटिंग के साथ डील करता है सेक्शन 24। हल्का पंचायत की मीटिंग के साथ सेक्शन 24 डील करता है। बार बार बोल रहा हूँ, याद हो जाएगा। और सेक्शन 14 किसके साथ डील करता है? हल्का पंचायत के फंक्शन के साथ। हल्का पंचायत के फंक्शन के साथ सेक्शन 14 जो है वो डील करता है। ये चीज़ आपने याद रखनी। तो अभी हमने क्या देखा, सेक्शन 31 जो है वो डील करती है किसके साथ? Power and function of BDC के साथ। सेक्शन 27 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बीडीसी के साथ, सेक्शन 24 मीटिंग ऑफ हल्का पंचायत और सेक्शन 14 जो है वो हल्का पंचायत के फंक्शंस के साथ डील करता है। Moving towards question number 4, important question for exam, which of the following chapter of J&K Panchayati Raj Act 1989 deals with the power and function of Halka Panchayat? तो इनमें से कौन सा चैप्टर है J&K पंचायती राज एक्ट 1989 का जो डील करता है पावर और फंक्शन ऑफ हल्का पंचायत के पावर फंक्शन के साथ? कौन सा इनमें से चैप्टर है पावर और फंक्शन ऑफ हल्का पंचायत के साथ? Chapter second, chapter seventh, chapter fifth या चैप्टर थर्ड। तो कौन सा चैप्टर डील करता है पावर एंड फंक्शन ऑफ हल्का पंचायत के साथ? तो चैप्टर थर्ड जो है वो डील करता है। Option D is the correct answer, ठीक है। चैप्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, मैं चैप्टर्स यहाँ पर लिख देता हूँ, याद कर लो, चैप्टर एग्जाम में पूछे जाते हैं। जो चैप्टर फर्स्ट है ना, चैप्टर फर्स्ट जो है वो डील करता है किसके साथ? इसमें प्रीलिमिनरी और डेफिनेशंस वगैरह दी गई हैं, ठीक है, इसमें डेफिनेशंस वगैरह दी गई हैं। चैप्टर वन डेफिनेशन के साथ डील करता है। चैप्टर वन ए जो सबसे ज्यादा एग्जाम में पूछता है वो डील करता है वार्ड मजलिस और हल्का मजलिस के साथ। किसके साथ डील करता है? वार्ड मजलिस और हल्का मजलिस के साथ ये डील करता है, ठीक है, ये आपने याद रखना। किसके साथ डील करता है? वार्ड मजलिस और हल्का मजलिस के साथ ये डील करता है, चैप्टर वन ए। चैप्टर टू किसके साथ डील करता है? हल्का पंचायत के साथ। किसके साथ डील करता है चैप्टर टू? हल्का पंचायत के साथ। अब हल्का पंचायत की चीजें आ जाएंगी। चैप्टर थ्री डील करता है पावर एंड फंक्शन ऑफ हल्का पंचायत। किसके साथ डील करता है? पावर एंड फंक्शन ऑफ हल्का पंचायत, चैप्टर थ्री। चैप्टर फोर डील करता है प्रॉपर्टी ऑफ हल्का पंचायत। किसके साथ डील करता है? प्रॉपर्टी ऑफ हल्का पंचायत। देखो एक बार आपने देख लिया कि चैप्टर टू में हल्का पंचायत है, चैप्टर थ्री में उसी के पावर फंक्शन है, चैप्टर फोर में उसी की प्रॉपर्टी है, चैप्टर फाइव में होता है कंडक्ट ऑफ बिजनेस ऑफ हल्का पंचायत। तो हल्का पंचायत में बिजनेस किस तरह से, बिजनेस मतलब वर्किंग किस तरह से चलेगी, उसके साथ डील करता है कौन सा चैप्टर थ्री। तो कंडक्ट ऑफ बिजनेस किसमें आ गया? चैप्टर फिफ्थ में, ठीक है। अब हो गया हल्का पंचायत खत्म। देखो ना, चैप्टर सेकंड में हल्का पंचायत देख लिया, थर्ड में उसके पावर फंक्शन देख लिया, फोर्थ में उसकी प्रॉपर्टी देख ली, फिफ्थ में उसका कंडक्ट ऑफ बिजनेस देख लिया। अब हम चलेंगे चैप्टर सिक्स में।
चैप्टर सिक्स सिक्स में आ जाएगा ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल। क्या आ जाएगा? Block development council. उसी तरह चैप्टर सेवन में पावर एंड फंक्शन किसके आ जाएंगे आप? ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल के। पावर एंड फंक्शन किसके आ जाएंगे? ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल में। चैप्टर एट में प्रॉपर्टी एंड फाइनेंस, जो प्रॉपर्टी है वो एंड फाइनेंस जो है वो किसका आ जाएगा? बीडीसी का। जैसे यार वहां पर हल्का पंचायत का देख रहे थे सीक्वेंस में, यहाँ पर किसका है? यहाँ पर बीडीसी का है। तो ये किसका आ जाएगा? Property of BDC, property and function, ठीक है। उसके बाद नाइन में क्या आ जाएगा? जैसे वहां पर कंडक्ट ऑफ बिजनेस देखा तो यहाँ पर भी procedure and conduct of business किसका आ जाएगा? ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल का, ठीक है। और चैप्टर टेन जो है वो डील करता है होल्डिंग ऑफ इलेक्शन, तो इलेक्शन किस तरह से होंगे, ठीक है। इसके बाद वाले चैप्टर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे और हर पर्सन जो है इसका रिप्लाई करेगा, ठीक है। हर एक पर्सन जो ये वीडियो देख रहा है वो इस क्वेश्चन का अप्लाई करेगा, आंसर मुझे बताएगा। चैप्टर टेन तक तो मैंने बता दिया ना, holding of holding of election chapter ten में है, ठीक है। तो चैप्टर फर्स्ट में क्या था डेफिनेशन, फर्स्ट ए में वार्ड मजलिस, हल्का मजलिस, सेकंड में हल्का panchayat, power and function of हल्का panchayat, then property of हल्का पंचायत फोर्थ में, फिफ्थ में कंडक्ट ऑफ बिजनेस, सिक्स में फिर बीडीसी आ गया, सेवन्थ उसके पावर फंक्शन आ गए, एट्थ उसकी प्रॉपर्टी आ गई, नाइन्थ कंडक्ट ऑफ बिजनेस आ गया, बीडीसी में कैसे होता है, टेंथ होल्डिंग ऑफ इलेक्शन, ठीक है। अब इसके बाद वाले जो है वो सारे सीक्वेंस में चैप्टर इलेवन ट्वेल्व ऐसे कर करके आप मुझे कमेंट सेक्शन में हर एक बच्चा इसका रिप्लाई करेगा, ठीक है। आप लिखोगे तो आपके भी दिमाग में चीज़ें फिक्स होना स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। I hope chapters आपको क्लियर हो गए होंगे, कौन से, जेके पंचायती राज एक्ट 1989। Moving towards question number fifth, two days Lal Dhraman Mela, Lal Dhraman Mela हुआ 2023 का, दो दिन का ये था। इस celebrate in which district of Jammu and Kashmir. इस तरह के क्वेश्चन पूछ लेता है, कोई इंपॉर्टेंट फेस्टिवल कहीं पर ऑर्गेनाइज किया गया तो दो दिन का लाल रमन मेला जो है 2023 का वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में हुआ जम्मू कश्मीर की? बारामूला, डोडा, किश्तवाड़ या बुडगाम। तो कहाँ पर हुआ दो दिन का लाल रमन मेला? दो दिन का लाल रमन मेला हुआ है डोडा में, ठीक है। कहाँ पर हुआ है? डोडा में, ये आपने याद रखना, ठीक है। बेसिकली लाल रमन एक हिल स्टेशन है और इसको प्रमोट करने के लिए बनाया गया, एक हिल स्टेशन है, इसको प्रमोट करने के लिए डोडा में इसको ऑर्गेनाइज करा गया। दो दिन का ये जो मेला था फिफ्थ एंड सिक्स्थ अगस्त को, कब? फिफ्थ एंड सिक्स्थ अगस्त को इसको ऑर्गेनाइज किया गया। जम्मू कश्मीर का tourism department along with Doda administration, ठीक है, along with district administration of Doda, इन दोनों ने मिलकर tourism plus Doda district administration ने मिलकर दो दिन का लाल रमन मेला पाँच और छः अगस्त को कहाँ पर ऑर्गेनाइज करवाया गया? डोडा में ऑर्गेनाइज करवाया गया। ये चीज़ आपने याद रखनी, ठीक है। बारामूला में आपने एक इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है, गुलमर्ग कहाँ पर है? गुलमर्ग कहाँ पर है? बारामूला में। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। बुडगाम की दो इंपॉर्टेंट पूछता है, एक दूध पत्री और तोश मैदान, ठीक है। दूध पत्री इनको भी बहुत प्रमोट किया जा रहा है, दूध पत्री और तोश मैदान एंड तोश मैदान, ये याद रखना ये कहाँ पर है, ये दोनों कहाँ पर है? बुडगाम में, ठीक है। और गुलमर्ग कहाँ पर है? बारामूला में, ये भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। Who popularized L O L lyrics, lol lyrics in Kashmiri poetry? Kashmiri poetry में लोल लिरिक्स को किसने पॉपुलराइज करा था, हमें ये बताना है। लाल देद ने, नंद ऋषि ने, पद्मा सचदेव ने या हब्बा खातून ने? तो किसने <clears throat> बेसिकली लोल लिरिक्स को, लोल लिरिक्स को किसने जो है वो पॉपुलराइज करा था कश्मीर में, ये हमें बताना है। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, हब्बा खातून। तो हब्बा खातून जो है उन्होंने लोल लिरिक्स को पॉपुलराइज करा था कश्मीर में, ठीक है। ये सारी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज हैं जम्मू कश्मीर की, आपको इनके बारे में पता होना चाहिए। फॉर एग्जांपल लाल देद की बात करें, इनका ओरिजिनल नेम था ललेश्वरी देवी, ठीक है। क्या नाम था? ललेश वरी देवी, ठीक है, इनका नाम था, ठीक है। अब जैसे लॉल लिरिक्स किससे एसोसिएटेड है, हब्बा खातून के साथ। इन्होंने लाल देद ने, ललेश्वरी देवी ने क्या करा था, इन्होंने एक स्टाइल ऑफ पोइट्री को इन्वेंट करा था, क्रिएट करा था, जिसका नाम है वाक पोइट्री। तो एग्जाम में अगर वाक पोइट्री के बारे में पूछे किसने इन्वेंट करा था, किसने क्रिएट करा था, तो लाल देद या ललेश्वरी देवी आपने टिक करना है, ठीक है। हब्बा खातून ने किसके साथ, लो लिरिक्स, और लाल देद या ललेश्वरी देवी वाक पोइट्री के साथ। वाक पोइट्री स्टाइल ऑफ पोइट्री है, वाक उसके साथ एसोसिएटेड है। नंद ऋषि इंपॉर्टेंट है, नंद ऋषि शेख नूरुद्दीन नूरानी इनको ही बोलते हैं, आलमगढ़ कश्मीर बोला जाता है इनको, इन्हीं को ही बोला जाता है नंद ऋषि, ठीक है। शेख नूरुद्दीन नूरानी को ही नंद ऋषि बोला जाता है, इनको बोला जाता है आलमदर कश्मीर, ठीक है। आपने एक शरारे शरीफ शाइन के बारे में सुना होगा, वो इन्हीं को डेडिकेटेड है, ठीक है। तो किसको डेडिकेटेड है, नंद ऋषि को। नंद ऋषि को शेख नूरुद्दीन नूरानी को ही बोला जाता है, आलमगर कश्मीर भी इनको बोला जाता है। शरारे शरीफ श्राइन इन्हीं के साथ, इन्हीं को डेडिकेटेड है, ये चीज़ एसोसिएटेड है, ये चीज़ आपने याद रखनी है, ठीक है। Option C Padma Sachdev, important important modern Dogri poet, ठीक है, मॉडर्न डोगरी पोइट बोला जाता है इनको, डोगरी लैंग्वेज की मॉडर्न वुमेन पोइट इनको बोला जाता है। इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला है, किसके लिए, मेरी कविता मेरे गीत। साहित्य अकेडमी अवार्ड किसके लिए मिला है, मेरी कविता मेरे गीत। I hope आप एक पेन नोटबुक लेके बैठे हुए हैं और जो चीज़ें आपको नहीं यहाँ पर एडिशनल इन्फॉर्मेशन मिल रही है वो आप ऐड कर रहे होंगे। तो पद्मा सचदेव हैं, इन्होंने इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है मेरी कविता मेरे गीत के लिए, और चित्त चेते के लिए इनको सरस्वती सम्मान के साथ सम्मानित किया गया, ठीक है। सरस्वती सम्मान इनको किसके लिए गया है, चित्त चेते के लिए, चित्त चेते के लिए सरस्वती सम्मान, मेरी कविता मेरे गीत के लिए इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया, ठीक है। I hope this question is clear to you, यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। Moving towards question number seven, dash is a dance form of Jammu and Kashmir performed by the people who are invited to cut the grass, they dance to beats, dance to the beats of drum. यार ये आप सबने देखा होगा, हमारे भी गांव में होती थी, हम कभी ऐसे देखने में चले जाते थे, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक डांस फॉर्म है जम्मू कश्मीर का, परफॉर्म किया जाता है लोगों के द्वारा जिनको इनवाइट किया जाता है ग्रास को काटने के लिए। तो ग्रास काटने के लिए उनको बुलाया जाता है और वहाँ पर डांस वगैरह परफॉर्म किया जाता है, ढोल वोल भी बजते हैं, ठीक है। आपने अगर गाँव वगैरह एरिया में ये चीज़ें देखी होगी, पहाड़ी एरिया में मेनली ये होता है। इसको क्या बोलते हैं, लेतरी डांस, हिरन डांस, कुद डांस या दुमहेल डांस। तो क्या बोला जाता है, जब एक डांस परफॉर्म किया जाता है जो लोग लोगों को घास काटने के लिए बुलाया जाता है तो वो कौन सा डांस होता है, आप सबको पता होगा, ये लेतरी डांस इसको बोला जाता है, मेनली पीर पंजाल रेंज में ये देखा जाता है, ठीक है। ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। हिरन डांस जो है, हिरन डांस लोहड़ी के साथ एसोसिएटेड है, लोहड़ी फेस्टिवल के साथ एसोसिएटेड है, जम्मू रीजन में ये मनाया जाता है। हिरन डांस के बारे में आपने इतना याद रखना है, ठीक है। I hope this is clear to you. ये कुद डांस ना, ये फेमस क्वेश्चन हो गया JKSSB के लिए, पूछता है बहुत बार क्वेश्चन। जो कुद डांस है बेसिकली ये गॉड लोक देवताज के लिए बनाया जाता है, ठीक है, लो, लोक देवताज के लिए परफॉर्म किया जाता है कुद डांस, ठीक है। मेनली ये जम्मू रीजन में परफॉर्म किया जाता है, जम्मू रीजन में, ठीक है। तो गॉड लेक देवताज, लोक देवताज के लिए किया जाता है जम्मू रीजन में, ये चीज़ आपने याद रखनी है और JKSSB इसके बारे में पूछता भी है। अब दुमहेल डांस जो है ये वेरी इंपॉर्टेंट डांस जो है दुमहेल डांस, इसमें ना एक ड्रेस कोड होता है।
वाइब्रेंट कलर के रोब्स आप देखना वो कपड़े पहने होते हैं, रोब्स पहने होते हैं, उसके ऊपर कोनिकल कैप्स होती हैं, बीड्स लगे होते हैं कैप्स के साथ। तो ये बेसिकली कौन परफॉर्म करते हैं? मैन ऑफ वट्टल ट्राइब। तो मैन ही परफॉर्म करते हैं, कहाँ के? वट्टल ट्राइब से बिलोंग करते हैं। तो वट्टल आपको पूछ सकते हैं एग्जाम में दुम्हेल डांस कौन सी ट्राइब से एसोसिएटेड है, तो वट्टल ट्राइब से एसोसिएटेड है। देखो अभी शेड्यूल्ड ट्राइब्स में रिसेंटली पहाड़ी, पाडरी और जो ऐड हुए हैं, चार ट्राइब्स जो हैं ऐड हुई हैं, ठीक है, तो वो आपने याद रखना, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है वो। तो मैंने ना JKSSB के जो जम्मू कश्मीर वाला पोर्शन पढ़ाया था उसमें मैंने बताया था, जो मैं एक लेक्चर पढ़ा रहा था, एक I think मैं सोशोलॉजी स्पेशलाइजेशन में पढ़ाया, कहीं पढ़ाया था, जब हम पढ़ रहे थे कम्युनिटी ट्राइब्स के बारे में, वहाँ पर मैंने ये चीज़ें समझाई थी। तो जो भी ट्राइब्स अभी ऐड हुए हैं, जिस एक्ट के थ्रू ऐड हुए हैं, ये चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है, करंट का पार्ट है और आपके कल्चर में भी आ जाता है, तो ये भी देख लेना एक बार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट में मूव करते हैं। अपहारवट पीक, अपहारवट पीक जो है जिसकी हाइट है 4390 metre above the sea level, situated in which district of J and K. Aparvat जो पीक है, I hope I am pronouncing it the right way, ये जो पीक है ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है जम्मू कश्मीर की? जम्मू कश्मीर की कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? डोडा में है, बुडगाम में है, बारामूला में है, अनंतनाग में है। तो अपारवत पीक जो है कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है जम्मू कश्मीर की, हमें बताना है, ठीक है। डोडा, बुडगाम, बारामूला या अनंतनाग। तो कहाँ पर है ये? बारामूला में। कहाँ पर है? बारामूला में। देखो बारामूला में आपने पढ़ा ना गुलमर्ग, आपने गुलमर्ग किसके लिए फेमस है? वैसे तो बहुत चीज़ों के लिए फेमस है, बट गंडोला राइड के लिए बहुत फेमस है। वो जो गंडोला राइड गुलमर्ग से जाती है ना, वो जिस पीक पे जाती है ना, उस पीक का नाम अपारवत पीक ही है, ठीक है। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। तो Gulmarg gondola ride to this peak, इस पीक में जाती है, ये चीज़ आपने याद रखनी है, ठीक है। अगर हम बात करें बाकी ऑप्शंस की, देख लेते हैं थोड़ा। डोडा में अगर देखें तो जय वैली इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है जय वैली कहाँ पर है? डोडा में, डोडा डिस्ट्रिक्ट में ही है जय वैली आपकी, ये एग्जाम में बहुत बार पूछता है। और ना एक गुप्त गंगा टेम्पल है, गुप्त गंगा टेम्पल पूछ लेगा कहाँ पर है? भद्रवा इन डोडा। गुप्त गंगा टेम्पल कहाँ पर है? भद्रवा में, भद्रवा इज इन डोडा, ठीक है। I hope this is clear to you. Budgam के बारे में तो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। अनंतनाग की बात करें, अरू वैली, अरू वैली कहाँ पर है? अनंतनाग। और पहलगाम भी पूछ लेता कहाँ पर है, पहलगाम कहाँ पर है? अनंतनाग में, ठीक है। ये दो चीज़ें, पहलगाम से अमरनाथ यात्रा स्टार्ट होती है, सो इसलिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अरू वैली अनंतनाग, पहलगाम भी Anantnag. Moving towards question number nine, when was the Srinagar airport, Srinagar airport जिसका नाम शेख उल आलम एयरपोर्ट है, डेजिग्नेटेड इंटरनेशनल एयरपोर्ट। पहली बात श्रीनगर एयरपोर्ट का दूसरा नाम भी याद कर लो, शेख उल आलम एयरपोर्ट, तो ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। इसको इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो कब बनाया गया था? कब बनाया गया था? 2005, 2010 में, 2006 में या 2000 में। तो कब बनाया गया था ये? I think 2005 में बनाया था। एक बार चेक कर लेना, 2005 में बनाया गया था। और ये कितना दूर है? बेसिकली ये 12 किलोमीटर दूर है श्रीनगर सिटी से, बुडगाम में पड़ता है। कौन सी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है? बुडगाम में पड़ता है। 2005 में बनाया गया था। श्रीनगर एयरपोर्ट का दूसरा नाम शेख उल आलम एयरपोर्ट है, ये आपने याद रखना। Moving towards next question, which are the following statements are true regarding women representation J and K reorganisation. देखो जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में जो मैंने लेक्चर लाया उसको जरूर देख लेना, वहां पर मैंने आपको पार्ट्स के थ्रू रिवाइज करवाई हुई है सेक्शंस। कैसे याद करें पार्ट, आपने पार्ट याद करना है, उसके बीच में आपको पता चल जाएगा यहाँ से यहाँ तक सेक्शन है, फिर आपको समझ आ जाएगा कि ये सेक्शन कहाँ पर लाई करती है, क्योंकि ऑप्शंस में वेरिएशन होती है, आप इजीली मार्क कर सकते हो। तो इसमें पूछा कि कौन सा ट्रू नहीं है रिगार्डिंग वुमेन representation in J and K reorganisation act. Section 15 not correct पूछा है, याद रखना। सेक्शन 15 डील करता है रिप्रेजेंटेशन ऑफ वुमेन के साथ। लेफ्टिनेंट गवर्नर नॉमिनेट कर सकते हैं दो women representative in legislative assembly, और सेक्शन 15 आता है part fourth of J and K reorganisation act, ठीक है, ये हमें बताना है। देखो इसमें से पहली स्टेटमेंट तो करेक्ट है, सेक्शन 15 डील करता है रिप्रेजेंटेशन ऑफ वुमेन के साथ। एलजी नॉमिनेट कर सकता है दो वुमेन को रिप्रेजेंटेशन इन लेजिस्लेटिव असेंबली में दो वुमेन को नॉमिनेट कर सकता है एलजी, कर सकता है, ये ठीक है। बट इसके साथ एक और कंडीशन भी ऐड होती है। अगर ध्यान से सुनो, वहां पर लाइन लिखी हुई है कि एलजी में nominate two women representative legislative assembly if in his opinion women are not adequately representative in legislative, मतलब अगर उसके ओपिनियन में अगर उसको लगता है कि वुमेन एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, मतलब वुमेन्स की इतनी मात्रा नहीं है, तो वो दो नॉमिनेट करेगा, जरूरी नहीं है वो हर बार नॉमिनेट करेगा, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। और इसमें गलत है ऑप्शन सी, क्यों? सेक्शन 15 जो है पार्ट 4 में नहीं आती है, पार्ट 3 में आती है। तो सेक्शन 15 जो है पार्ट 3 में आती है, पार्ट 3 में बेसिकली 8 से लेकर 57 तक सेक्शंस आती हैं, ठीक है, तो पार्ट 3 में आते हैं। तो ये लेक्चर देख लेना, वहां पर मैंने ना पार्ट्स के थ्रू आपको पढ़ाया हुआ तो आपको ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। Moving towards next question, Lalit Aditya Muktapida, जिसको समुद्रगुप्ता ऑफ कश्मीर भी बोला जाता है, ठीक है। पहली बात तो ये क्वेश्चन हो गया, ललित आदित्य मुक्तापीदा को क्या बोला जाता है? Samudragupta of Kashmir. Belongs to which of the following dynasty of Kashmir? तो कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं? काराकोटा, उत्पाला, गुप्ता और लोहारा। एग्जाम में ये चीज़ें पूछी जाती हैं कि कौन सी डायनेस्टी से कोई इंपॉर्टेंट रूलर जो है बिलोंग करता है, तो ललित आदित्य मुक्तापीदा कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं? काराकोटा डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं, ये चीज़ आपने याद रखना है, ठीक है। काराकोटा डायनेस्टी को किसने फाउंड करा था? दुर्लभ वर्धना ने। किसने फाउंड करा था? दुर्लभ वर्धना ने, ठीक है। काराकोटा डायनेस्टी को किसने फाउंड करा था? दुर्लभ वर्धना ने। उत्पाला डायनेस्टी को किसने फाउंड करा था? अवंती वर्मन ने। अवंती अवंती वर्मन ने फाउंड करा था। किसको? उत्पाला डायनेस्टी को। गुप्ता डायनेस्टी को परव गुप्ता, परव गुप्ता ने फाउंड करा था। किसको? गुप्ता डायनेस्टी को। लोहारा डायनेस्टी को संग्राम राजा, संग्राम राजा ने लोहारा डायनेस्टी को। एक क्वेश्चन मैं पूछता हूँ, इंपॉर्टेंट है, शाह मीरी डायनेस्टी को किसने फाउंड करा था? अभी तक मैं आपको दो क्वेश्चन पूछ सकता हूँ। कौन सा पहला पहला क्वेश्चन आपको पूछा था मैंने कि आप मुझे वो 10 चैप्टर मैंने बताए थे ना पंचायती राज एक्ट में, आपने नेक्स्ट वाले चैप्टर लिखने थे। अब मैं पूछ रहा हूँ शाह मीरी डायनेस्टी को किसने फाउंड करा। जब क्वेश्चन देखते हो ना उसी टाइम पॉज करके गूगल सर्च करके अगर नहीं आता या आता है तो कमेंट सेक्शन में लिख देगा, बाद में तुम्हें याद ही नहीं रहेगी कौन सा क्वेश्चन पूछा था। तो काराकोटा डायनेस्टी से ललित आदित्य मुक्तापीदा बिलोंग करते हैं, समुद्रगुप्ता को कश्मीर बोला जाता है। काराकोटा डायनेस्टी को दुर्लभ वर्धन ने फाउंड करा, उत्पाला को अवंती वर्मा ने, गुप्ता को पर्व गुप्ता ने, ठीक है, लोहारा को संग्राम राजा ने, और शाहमीरी डायनेस्टी किसने फाउंड किए थे आपने कमेंट सेक्शन में बताना है। Moving towards question number twelve, Kailash Kund glacier located in Bhaderwah town. Kailash Kund glacier कहां पर लोकेटेड है? भद्रवाह टाउन में। Is the source of which of the following river? Kailash Kund glacier जो है वो भद्रवाह टाउन में है, वो कौन सी रिवर का सोर्स है, वहां से कौन सी रिवर निकलती है हमें बताना है कैलाश कुंड ग्लेशियर से।
मारुसुदर रिवर निकलती है, किशन गंगा निकलती है, चेनाब या तवी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कैलाश कुंड ग्लेशियर जो भद्रवा है वहां से तवी रिवर निकलती है। कौन सी रिवर निकलती है? तवी रिवर, ठीक है। Marusudar river is very important. क्या है ये? ट्रिब्यूटरी है चेनाब। देखो यार रिवर्स एंड लेक्स पे मैंने लेक्चर लाए हुए हैं तो बार बार मैं नहीं बताऊंगा, वहां पर देख लेना। ट्रिब्यूटरी है किसकी? चेनाब की। मारुसुदर रिवर इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में पूछता है पकल दल डैम कौन से रिवर पे है, वहां पर चेनाब भी देगा मारुसुदर भी देगा, बट आपने याद रखना है पकल दुल डैम जो किश्तवाड़ वाला है वो किसमें है? मारुसुदर रिवर में। मारुसुदर क्या है? ट्रिब्यूटरी है चेनाब की, ठीक है। किशन गंगा रिवर का पूछ लेता है दूसरा नाम क्या है? नीलम रिवर। कौन सा रिवर? नीलम रिवर किशन गंगा का दूसरा नाम है। और किसकी ट्रिब्यूटरी है? झेलम की ट्रिब्यूटरी। किसकी ट्रिब्यूटरी है? झेलम की, ये भी याद रखना, ठीक है। चेनाब का नाम अस्किनी पूछ लेता है कई बार, चेनाब का नाम क्या है? अस्किनी पूछ लेता है। और चेनाब रिवर दो रिवर से बनी है, चंद्र प्लस बागा। किससे बनी है? चंद्र प्लस बागा। कहाँ से निकलती है? हिमाचल प्रदेश में दोनों मिलती हैं, चंद्रभागा और इंडिया में आके चेनाब, इंडिया में ही चेनाब इसको बोलते हैं। हिमाचल प्रदेश से निकलती है, जम्मू कश्मीर वाले पोर्शन में भी आती है, ठीक है। I hope this is clear to you. यहाँ तक आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। जैसे मैंने आपको बताया ना इसका नाम चेनाब का अस्किनी बताया, आप तवी का बता देना, ठीक है। बहुत बार एक्सप्लेन करा तवी का नाम आप बता देना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। What is the IUCN status of hangul? Hangul जो हमारा यूटी एनिमल है, हैंगुल कश्मीरी स्टैग जिसे बोलते हैं, उसका IUCN International Union for Conservation of Nature different तरह के स्टेटस प्रोवाइड करता है, जैसे नियर थ्रेटन हो गया, एक्सटिंक्ट हो गया, एंडेंजर्ड, क्रिटिकल इंडेंजर्ड, वल्नरेबल। तो आपने बताना कौन सा आईयूसीएन स्टेटस है हैंगुल का, critically endangered, least concern, vulnerable या नियर थ्रेटन। तो क्या स्टेटस है एट प्रेजेंट हैंगुल का? Hangul is critically endangered, critically endangered, इसलिए इसको प्रोटेक्ट करने के लिए प्रोजेक्ट हैंगुल भी चला था, ठीक है, पढ़ाया हुआ है कब चला था। उसके बाद देखो आपने याद रखना है खलीज फीसेंट के बारे में। खलीज फीसेंट क्या हमारा यूटी एनिमल है। पहले ब्लैक नेक क्रेन होता था, वो लद्दाख में था पाया जाता है, इसलिए उसको यूटी बर्ड से हटा दिया गया, अब खलीज फीसेंट है। खलीज फीसेंट का क्या स्टेटस है ये एग्जाम में पूछा जाता है। खलीज फीसेंट का स्टेटस है लीस्ट कंसर्न, ठीक है, लीस्ट कंसर्न, लीस्ट कंसर्न किसका है? खलीज फीसेंट का। नियर थ्रेटन में याद रखना मारखोर का नाम इंपॉर्टेंट है, ये भी जम्मू कश्मीर में पाया जाता है मारखोर, तो इसका नियर थ्रेटन है, ठीक है। तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है किसका? हैंगुल का, जिसको कश्मीर स्टैग कहते हैं। लीस्ट कंसर्न में खलीज फीसेंट और नियर थ्रेटन में markhor. I hope this question is clear to you, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। Moving towards question number 14, Kashmir valley receive precipitation during winter due to. अब कश्मीर वैली में बारिशें किसकी वजह से होती हैं? मतलब हमारा जो जम्मू कश्मीर वाला पोर्शन है उसमें बारिशें किस वजह से होती हैं हमें बताना है। और कब बात हो रही है विंटर्स में। पहली बात साउथ वेस्ट मानसून, ये तो यार समर्स में आते हैं, ये तो बारिशें करवाते नहीं है। रिट्रीटिंग मानसून तो इधर आता ही नहीं है, मानसून पहुंचते ही दिल्ली तक है तो वो वापस ही निकल जाता है। जेट स्ट्रीम ऊपर चलने वाली हवाएं, इनका थोड़ा सा रोल है बट ये नहीं है मेजर प्रेसिपिटेशन करवाने के लिए। Western disturbances are responsible for for precipitation जो है during winter in Kashmir valley. क्यों? क्योंकि क्या होता है कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेज क्या होती हैं, बेसिकली मेडिटेरेनियन सी से हवाएं उठती हैं, वहाँ से मॉइस्चर को उठाती हैं, जो ऊपर से हवाएं आ रही होती हैं मेडिटेरेनियन सी से बारिशें उठाती हैं, मतलब मॉइस्चर उठाती हैं सी से और उठा के जम्मू कश्मीर में पटक देती हैं और यहाँ पर सर्दियों में बारिशें हो जाती हैं। Moving towards Question number 15, Avanti Swamin temple, ये न्यूज में था, एलजी भी गए थे शायद यहाँ पर। Built by king Avanti Varman, यहाँ से तो एक क्वेश्चन आपको यहीं से पता चल गया। अवंती स्वामिन टेम्पल जो है किसने बनाया है? अवंती वर्मन। कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं? उत्पाला डायनेस्टी से। ये तो यार सब कुछ ही पता चल गया आपको यहाँ से। अवंती स्वामी टेम्पल किसने बनाया? किंग अवंती वर्मन ने। कौन सी डायनेस्टी से? उत्पाला डायनेस्टी। हमें बताना है कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है अवंती स्वामिन टेम्पल, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, हमें इस क्वेश्चन में बताना है, ठीक है। अनंतनाग में है, जम्मू में है, पुलवामा में है या श्रीनगर में? तो कहाँ पर है? आप सबको पता है अवंती स्वामी टेम्पल पुलवामा में। नहीं पता तो याद कर लें कहाँ पर है, पुलवामा में। दो टेम्पल बेसिकली अवंती वर्मा ने बनाया, एक अवंती स्वामिन, एक अवंतेश्वर टेम्पल। अवंतेश्वर टेम्पल, एक अवंती स्वामिन टेम्पल, ये दो टेम्पल पुलवामा डिस्ट्रिक्ट में है। और किसने बनाया? अवंती वर्मा। अवंती वर्मा कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करता है? उत्पाला डायनेस्टी से बिलोंग करता है। ये चीज़ आपने याद रखनी है। Moving towards question number 16, वापस आ गया जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट। कौन सी section J and K reorganisation act 2019 के साथ डील करती है? किसके साथ? ऑल इंडिया सर्विसेज के साथ, ठीक है। पीएससी नहीं पूछ रहा है, पब्लिक सर्विस कमीशन नहीं पूछा, ऑल इंडिया सर्विसेज के साथ कौन सी सेक्शन जो है जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट की डील करती है? सेक्शन 80, 75, 93 और 88। तो कौन सी सेक्शन डील करती है ऑल इंडिया सर्विस के साथ? इंपॉर्टेंट है, सेक्शन 88 डील करती है, ठीक है। 80 डील करती है किस तरह से एक्सपेंडिचर होगा यूटी ऑफ जे मतलब ऑथराइजेशन किस तरह से होगी expenditure of UT of J and K, तो इसके साथ डील करती है। सेक्शन 81 डील करती है authorisation of expenditure of UT of Ladakh. 80, 80 deal करती है authorisation of expenditure of UT of Jammu Kashmir, और 81 जो है वो डील करती है authorisation of expenditure of UT of Ladakh, ठीक है। 75 is very important, there shall be a common high court for J and K and Ladakh, ठीक है। यूटी दोनों के लिए कॉमन हाई कोर्ट होगा, वो सेक्शन 75 में आता है, ये याद रखना। और सेक्शन 93 स्टेट पीएससी के साथ डील करती है। जैसे सेक्शन 88 ऑल इंडिया सर्विसेज के साथ डील करती है ना, प्रोविजन उसके रिलेटेड, सेक्शन 93 किसके साथ डील करती है? स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के साथ एसोसिएटेड है। Moving towards question number 17, finance minister Nirmala Sitharaman proposed an interim budget, एक इंटरिम बजट रखा गया कितने करोड़ का फॉर फिस्कल ईयर 24-25 के लिए for the UT of Jammu Kashmir. देखो ना, जम्मू कश्मीर यूटी का भी आजकल वहीं से ही रखा जाता है बिल, क्योंकि एक तो पहली बार यहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है, लेजिस्लेटिव असेंबली ना होने की वजह से, यूटी होने की वजह से इसका बिल जो है फाइनेंस मिनिस्टर जब इंटरिम बजट इंडिया का रखा गया था, साथ में जम्मू कश्मीर का भी रखा गया। तो कितना पैसा रखा गया है ये चीज़ हमें बतानी है। 1.12 लाख करोड़, वैसे तो ये फैक्चुअल डेटा है, पूछा नहीं जाता, बट JKSSB का कोई पता नहीं, वो पूछ सकता है, ठीक है। तो 1.12 लाख करोड़, 1.5 लाख करोड़, 1.18 लाख करोड़, 2 लाख करोड़, तो कितना पैसा रखा गया इस बार, कितना पैसा रखा गया आपको याद रखना 1.18 लाख करोड़। अब आप बोलोगे सर इसको बजट क्यों नहीं बोला गया, इंटरिम बजट क्यों बोला गया? जब भी इलेक्शन ईयर होता है ना, उसके पहले इंटरिम बजट रखा जाता है, पूरा बजट नहीं होता। इंटरिम बजट होने का मतलब ये होता है इस बार गवर्नमेंट को बड़ी सी बड़ी बड़ी स्कीम्स जो है वो नोटिफाई नहीं कर सकती, क्योंकि इलेक्शन आने वाले, क्या पता उस गवर्नमेंट ने आना भी है या नहीं आना है, तो इस केस में इंटरिम बजट रखा है। और आपको पता है इस साल जनरल इलेक्शन है, इसलिए इस बजट को बोलते हैं इंटरिम बजट, ठीक है। फुल बजट इंटरिम बजट होता है, यहाँ पर फुल बजट नहीं होता है, ठीक है। I hope this is clear to you. Moving towards question number 18, which of the following is the staple food of Kashmir? तो कश्मीर के स्टेपल फूड किसे बोला जाता है? सेफ्रॉन को, राइस को, मेज को या वीट को? किसको बोला जाता है staple food of Kashmir? Staple food किसको बोला जाता है? राइस को बोला जाता है। किसको बोला जाता है? राइस को। सेफ्रॉन यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो सेफ्रॉन कौन से टाउन में, पेम्पोर टाउन ये याद रखना किसके लिए फेमस है, सेफ्रॉन के लिए। सेफ्रॉन को जीआई टैग मिला। कई बार ये पूछ लेता है कि जीआई टैग जो मिला है सेफ्रॉन को वो कौन से डॉक्यूमेंटेशन के अंदर मिला, डॉक्यूमेंट नंबर क्या था, डॉक्यूमेंट नंबर 635, ये भी याद कर लें, कई बार एग्जाम में ये भी पूछ सकता है। तो पेम्पोर जो है टाउन है वो किसके लिए फेमस है, सेफ्रॉन की कल्टीवेशन के लिए। स्टेपल फूड कश्मीर का राइस है। सेफ्रॉन को जीआई टैग कब मिला, जब भी मिला एग्जैक्ट डेट मुझे याद नहीं है, बट डॉक्यूमेंटेशन नंबर जो है वो 635 था। कौन सा डॉक्यूमेंटेशन नंबर है, 635। सेफ्रॉन को जीआई टैग मिला अंडर डॉक्यूमेंटेशन नंबर 635, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 पे मूव करते हैं। Which of the following is not among the four basin या division of Dal lake. Dal lake की चार डिवीजन या चार बेसिन हैं डल लेक के, ठीक है। इनमें से कौन सा नहीं है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, चार बेसिन हैं डल लेक के, इनमें से कौन सा नहीं है हमें बताना है। लोकुद दल, मार्शल दल, बोदल और नगीन, ठीक है। इनमें से कौन सा बेसिन या डिवीजन नहीं है डल लेक की। देखो मार्शल दल कोई डिवीजन नहीं है, लोकुद दल भी है, बोदुल भी है, नगीन भी है और गगरीबल है, ठीक है, ये चार हैं, ठीक है। और ये जो है ना मार्सर दल, ये नहीं है, मार्सर लेक है, मार्सर तरसर दो लेक्स हैं, ये याद रखना, मार्सर और तरसर ये दो लेक्स हैं, इंपॉर्टेंट लेक्स हैं, पुलवामा डिस्ट्रिक्ट में है ये दो लेक्स इंपॉर्टेंट, इनको द ट्विन सिस्टर भी बोला जाता है, द ट्विन सिस्टर. एग्जाम में पूछ सकता है ये लेक्स कहाँ पर है, पुलवामा में, मार्सर एंड तरसर। मार्सर दल नहीं है, लोकुद दल, बुद्धल, नगीन और गगरीबल, ये चार बेसिन्स हैं डल लेक के, ये चीज़ आपने याद रखना है, ठीक है। और इवन जो हमारा ये लोकुद दल है ना और बोदल, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इनके अपने अपने आइलैंड है। फॉर एग्जांपल लोकुद दल का आइलैंड कौन सा है, रूप आइलैंड, ठीक है, रूप आइलैंड। और बोदल का कौन सा आइलैंड है, सोनालंक, कौन सा है, सोनालंक, ठीक है, ये याद रखना, ये दो चीजें याद रखना। चार तो पहली बात बेसिन से या डिवीजन से डल लेक की, लोकुद दल, बुद्धल, नगीन और गगरीबल, ये चार डिवीजन है। मार्शल दल कोई दल, मार्शल दल क्या है, मार्शल तरसर बेसिकली लेक्स हैं, ये कुछ नहीं है, ये द ट्विन सिस्टर बोलते हैं पुलवामा डिस्ट्रिक्ट में। ये जो लोकुद दल है इसका अपना आइलैंड है रूप, और बोदल का अपना आइलैंड है सोनालंक, ये दो चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। Question number 20 and the last question for today's lecture, which of the following national park या wildlife sanctuaries is largest in area? तो एरिया में सबसे बड़ी अगर हम बात करें नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है, काजीनाग, राजपरायन, ओवेरा आरू, हिरपोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। देखो यार मैंने ना जम्मू कश्मीर में national park wild life sanctuary के रिलेटेड एक लेक्चर लाया जिसमें मैंने बड़ा छोटा कहाँ पर कौन सी डिस्ट्रिक्ट बिलोंग करता है सब पढ़ाया हुआ, फ्लोरा फाना वाला लेक्चर है वो, जरूर देख लेना। इसमें तो कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी कौन सी बड़ी है कौन सी छोटी, ये सब हमने करा हुआ है। इसका आंसर ओवेरा आरू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, कौन सा है, ओवेरा आरू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। वैसे तो मैं इनको एक्सप्लेन कर देता सबको, बट मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँ, मैं तो चार ही पॉइंट एक्सप्लेन करूंगा, बट ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्लोरा फाना वाला, इसकी वीडियो जम्मू एंड कश्मीर वाली प्लेलिस्ट में पड़ी हुई है। देखो यार आप उस प्लेलिस्ट को जाके खोलो, अगर आपने पढ़ा भी हुआ तब भी एक बार रिवाइज कर लेना, एमसीक्यूज है रिवाइज करने में ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं। आज एक काम करो, पहले ये जम्मू कश्मीर वाला पोर्शन ही निपटा दो, ठीक है, तो जम्मू कश्मीर वाला पोर्शन निपटा दो। देखो होता क्या एग्जाम है, फॉर एग्जाम्पल अगर फाइनेंस एसआई की बात करूँ ना, जम्मू कश्मीर 20 मार्क्स का है, बहुत डायनेमिक नहीं है, आप इधर से क्वेश्चन प्रेडिक्ट करिए निकाल सकते हो। बट अगर अगर आप बात करो जीके इंडिया की, उसमें देखो कितने ज़्यादा टॉपिक है, आप क्या प्रेडिक्ट करोगे क्या आ सकता है, कुछ भी आ सकता है वहाँ पर। यहाँ से मार्क्स स्कोर करना ईजी है, तो इसको ना बिल्कुल मतलब देखो यार एक स्मार्ट वर्क करना होता है एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए। जिस पोर्शन से आप ज़्यादा मार्क्स खींच सकते हो यार उस पर ज़्यादा फोकस करो, जिस पे आप ज़्यादा खींच नहीं सकते हो वहाँ पर अगर आपको नहीं आता तो मे भी किसी को भी नहीं आता, तो वो कट ऑफ में उतना फर्क नहीं पड़ता। बट जो आपका पोर्शन स्ट्रॉन्ग है अगर उससे गलती होगी ना जिसमें से मार्क्स निकाल जाते हैं, फिर आपके लिए मुश्किल हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आपकी प्लेलिस्ट जो बनी है आप उसको जाके देख सकते हो। देखो और उसके बाद फाइनेंस एसआई का जो आज मॉक है, जो ऑफिशियल आईडी है वो हमने O M R based provide करा है ट्वेंटी नाइन फाइव का, ठीक है। इसी तरह थ्री मार्च का भी ओ एम आर बेस्ड आना हमारी ऑफिशियल साइट में awakeningclasses डॉट इन में आपको मिल जाएगा, ठीक। किस तरह से इनरोल करना है, एक चार पाँच मिनट की वीडियो है, मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में भी शेयर करी हुई है, उसमें जाके देख लेना, आपको पता चल जाए किस तरह ये ये टेस्ट जो बाकी वाले हैं ये भी ऑफिशियल साइट में ही पड़े हुए हैं, आप कभी भी इसको अटेम्प्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड अटेम्प्ट है। But mainly focus on these two test क्योंकि ये ओ एम आर बेस्ड टेस्ट है। ओ एम आर बेस्ड आपने फाइनल पेपर भी देना तो एक बार ओ एम आर शीट का आपको पता होना चाहिए किस तरह से बनने, क्योंकि छोटी छोटी मिस्टेक हम वहाँ पर भी कर देते हैं। ओ एम आर शीट मैंने वहाँ पर अपलोड करी है, ठीक है। अगर जिसने इनरोल करा हुआ है वो भी देख लो जाके, और जिसने नहीं करा वो कर लो। ओ एम आर शीट वहाँ पर पड़ी हुई है, एक टेलीग्राम में देखना, मैंने एक सेकंड की मतलब दस बीस सेकंड की एक वीडियो क्लिप डाली है किस तरह से ओ एम आर शीट आपने डाउनलोड करनी है, उसका प्रिंट लेना है, उसके बाद आपने क्वेश्चन पेपर खोलना है, ओ एम आर शीट भरनी है, फिर आंसर की के साथ अपने आंसर्स मिलाने। जिस तरह से रियल टाइम एग्जाम में दो घंटे बैठोगे, यहाँ पर बैठ के ये एक्सरसाइज कर लेना, आपको फाइनल एग्जाम के दिन में हेल्प मिलेगी, ठीक है। और टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करना, वहीं पर हम पीडीएफ और जो भी इन्फॉर्मेशन है वहाँ पर शेयर करते हैं। अब आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि इसके बाद आपको कौन से टॉपिक में दिक्कत आ रही है, फिर उसका भी इस तरह से कुछ ऐसा मैराथन सेशन काइंड ऑफ बोल सकते हैं, रिवीजन करेंगे हम जो मॉक के क्वेश्चन है, तो आपको एक बार आइडिया मिलेगा कि क्या क्या एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। This is it for today, thank you so much for watching.